नमस्कार, मैं हूं अवनी चौधरी और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. जैसे कि आप सभी को पता ही होगा, चंडीगढ़ में इन दिनों नगर निगम के चुनाव चल रहे हैं और जैसे कि आपको पता होगा कि पहले हर बार चंडीगढ़ के नगर निगम इलेक्शंस में 26 वार्ड आया करते थे, लेकिन इस बार वार्डों की संख्या बढ़ाकर 35 कर दी गई है। इस वक्त हम मौजूद हैं वार्ड नंबर 18 में, जिसके अंतर्गत आते हैं सेक्टर 20 और सेक्टर 30। आज हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर लोगों का किन के ऊपर विश्वास है, किन के आ, किस पार्टी का दबदबा यहाँ पर ज़्यादा है। आइए हम लोगों से बात करते हैं। मैम, आपका नाम?
हाँ जी, रेखा।
रेखा जी, आपकी वोट की क्या क्या समस्या है?
पहले तो मेरा राशन कार्ड बनवाओ, है ही नहीं कभी। ठीक है।
आपको क्या लगता है कि अगर आने वाले टाइम में कोई भी पार्टी अगर सत्ता में आती है तो आ, कौन पार्टी आपके कार्य पूर्ण रूप से करा सकती है?
अभी तक तो किसी ने कराया नहीं, अब देखो कह रहे केजरीवाल आ रहा, उसको देंगे भाई वोट।
ठीक है। मैम, आपका नाम?
पूनम।
पूनम जी, आपके सेक्टर की क्या क्या समस्याएं हैं जो आपने कब जो पहले आपने आ, अपने काउंसलर से भी डिस्कस की हो और वो पूर्ण ना हुई हो?
जी, हमने तो ऐसा किसी से कुछ शिकायत नहीं की।
यानी आपके सेक्टर में कोई समस्या ही नहीं है?
समस्या तो बहुत है।
काफ़ी है, काफ़ी समस्या है, इतनी समस्या है कि हद से ही ज़्यादा है। जब केजरीवाल की जब दिल्ली के अंदर सारी चीज़ें चल रही है तो यहाँ पे भी हर एक चीज़ की दे रहा, तो यहाँ पे तो और किसी चीज़ की तो है नहीं, यहाँ केजरीवाल को ही आना चाहिए।
आपको आम आदमी पार्टी पर पूर्ण तरीके से विश्वास है?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जैसा दिल्ली में हो रहा है यहाँ होना चाहिए। हाँ जी।
हर एक जगह नाले भरे हुए, हर एक जगह तीस में नाले भरे हुए हैं, उस चीज़ की कोई चीज़ है नहीं, सुनवाई नहीं है हर एक चीज़ की। हम ये हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि केजरीवाल ही आए। जो हमारा जो काम है, जैसे बिजली का बिल है, वो हर एक पानी का बिल है, हर एक चीज़ का है। पेंशन बढ़ाते नहीं है, विडो पेंशन नहीं बढ़ाते, विडो पेंशन नहीं बढ़ाते, बुढ़ापा पेंशन नहीं बढ़ाते। हर एक जगह जाओ पहले लाइन लगो, छत्तीस चक्कर लगाते हैं।
जो पूर्व काउंसलर रहे हैं, आपने उनसे ये बातें डिस्कस की हैं कभी?
बहुत की है हमने डिस्कस, हर एक सुनवाई नहीं है, कोई सुनवाई नहीं है।
कोई कोई रिजल्ट
बच्चों के
पैसे तो ये सुनवाई कर लेते हैं, वैसे कुछ नहीं है सुनवाई।
आंगनबाड़ी में भी जाते हैं बच्चों के लिए, दो बच्चों के बाद तीसरा बच्चा नहीं पैदा करने देते, उनके भी पैसे रुके पड़े हैं। हर एक चीज़ का है यहाँ पे चंडीगढ़ में सबसे ज़्यादा।
जैसे कि आपने सुना ही होगा, इनका कहना है कि यहाँ पे कोई भी पार्टी काम नहीं करती, लेकिन पहली बार आप पार्टी मैदान में उतरी है तो लोगों का भरोसा आप पार्टी की तरफ ज़्यादा जा रहा है। उनका कहना है कि एक बार उनको चांस भी देना चाहिए। आ, मैम, आपका नाम?
तो बुढ़े आदमी खड़ी हूँ यहाँ पे।
क्या हो गया, बूढ़े तो बूढ़े का कोई समस्या नहीं होती?
हाँ, मोदी के हम तो मोदी वाले ही हैं बस।
मैम, आपका नाम?
मेरा नाम ज्योति है।
ज्योति जी, आपको क्या लगता है आपकी वार्ड की क्या समस्याएं हैं जो अब तक नहीं सोल्व हुई है?
बस हमने ये मैडम कार्ड बनवाना है, इसलिए हमारा हम वोट मोदी को ही देंगे ऐसे।
यानी आपको मोदी जी पे पूर्ण विश्वास है?
हाँ जी।
अ, मैम आपका नाम?
आरती।
आरती जी, आपको अब यहाँ पे चंडीगढ़ में पहली बार आप पार्टी भी आई है, उससे पहले congress पार्टी और bjp पार्टी तो थी ही मैदान में, आपको किस पार्टी पर भरोसा है कि आने वाले टाइम में वो कार्य अच्छे कराएगी?
मैं तो बचपन से ही bjp सपोर्टर रही हूँ। मेरे को तो ऐसी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। ठीक है ना, मैं तो शुरू से ही कुछ भी हो, मैं हमेशा पार्टी को वोट दिया, मैंने कभी पर्सन को वोट नहीं दिया।
अ, मैम आपका नाम?
मोनिका।
मोनिका जी, आपको किस पार्टी से उम्मीद है कि आने वाले टाइम में वो बेहतरीन कार्य कराएगी?
मैडम सबसे पहली बात मैं हिमाचल से हूँ, यहाँ का अपना कोई कनेक्शन नहीं इस चीज़ से, वहाँ पे हम bjp को वोट देते हैं।
जैसे कि आपने सुना ही होगा, यहाँ पर bjp के भी कुछ समर्थक दिखाई दिए हैं तो आम पार्टी के भी कुछ समर्थक दिखाए हैं, दिखाई दिए हैं। उनका कहना है कि आ, आम आदमी पार्टी को तो हम वोट इसलिए देंगे क्योंकि वो पहली बार आई है, एक बार उन पर विश्वास करके देखना चाहिए। और साथ ही साथ bjp का भी यहाँ पे जिक्र हुआ है, bjp के भी कुछ समर्थक दिखाए, तो उनका कहना है कि वो स्टार्टिंग से ही bjp को वोट देते आए हैं, bjp ने भी उनके कार्य कराए हैं। चलिए आगे हम वार्ड नंबर आगे भी हम बात करते हैं, उनका क्या कुछ कहना है। हाँ जी मैम।
ये जो सिलेंडर है साढ़े नौ सौ रुपए का, ये जो कहते हैं कि बैंक में आ रहे हैं, कहाँ है बैंक के पैसे? किसी के नहीं आते।
मैम वो कर दिया सिलेंडर का, पहले चार सौ रुपये का था, अब हज़ार रुपये का हो गया मैम।
का था तो अब साढ़े नौ सौ रुपये में आ रहे हैं, हम कमाएंगे क्या, खाएंगे क्या, इतनी महंगाई में गरीब आदमी।
हाँ जी, फिर गरीब
आपको लगता है bjp के दौर में महंगाई ज्यादा हो गई है?
जी, भूखमरी आ गई जी, भूखमरी।
हाँ जी।
भुखमरी आ चुकी है।
जो काम थे ना वो भी सब छूटे।
बात महंगाई की की जाए तो congress पार्टी का कहना है कि उनके जमाने में, उनके टाइम में महंगाई नहीं था।
हाँ जी, हाँ जी, बहुत सही था उस टाइम तो, बहुत अच्छा था जी।
नहीं थी जी, हाँ बहुत सही था।
congress पार्टी अपने कार्य अच्छे से पूर्ण कराती है।
हाँ जी, यस मैम, सही करती है।
हाँ
अब तो काफ़ी महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, बंदा गरीब बंदा क्या करेगा आप बताओ।
सही नहीं है जी, ये bjp सही नहीं है। इनने तो हाँ
अब विडो लेडीज क्या करेगी जिनके पास आदमी नहीं है, कमाने वाला घर में एक, चार साढ़े चार सौ रुपये में महीने का खर्चा कहाँ से चलेगा?
कहाँ से चलेगा, बच्चों को पढ़ा लेगा या खा लेगा, क्या कर?
आप ये खुद बताओ ना।
पाँच सौ रुपए दिहाड़ी वाला हजार रुपए का सिलेंडर कैसे भरवाएगा? ये देख,
बच्चे फरियां फुरियां लगाते थे, अपना काम करते, वो भी बंद करके बैठे, घर में बैठे हुए, गाड़ी लेके घर में बैठे हुए, कुछ नहीं कर रहे काम, बिल्कुल बेले।
मजदूरी कर करके औरतें बेचारी साथ में रोटी खा रही है और क्या कर रहे हैं, क्या कर
हम तो घरों में ब...
किस पार्टी से उम्मीदें हैं कि आने वाले टाइम में?
से जी केजरीवाल से उम्मीद है जी। वो कहते हैं कि जैसे दिल्ली में कर रखा है ऐसा आप करेंगे, देखते हैं जी।
पंजाब में देखो बिजली पानी का कम हो गया, हर एक जगह में कम हो गया है। अब हम ये चाहते हैं केजरीवाल की ही आए यहाँ पे।
जैसे कि आपने सुना होगा, इनका कहना है कि bjp के राज में महंगाई दर का बहुत ज़्यादा ऊंची उठ गई है। तो वहीं इनका कहना है कि केजरीवाल ने दिल्ली में अनेक कार्य कराए हैं, पंजाब में अगर रेट की बात की जाए, बिजली के बढ़ते दामों की बात की जाए तो वो भी कम करा दिए हैं। तो इनको उम्मीदें हैं कि अगर चंडीगढ़ में केजरीवाल की सरकार आती है तो यहाँ पर भी लोगों की समस्याओं का हल होगा और जो बिजली और पानी के रेट हैं वो कम होंगे।
इस वक्त खड़े हैं हम सेक्टर 20 में। यहाँ पर लोगों की क्या राय है, किस पार्टी के ऊपर लोगों को ज़्यादा उम्मीद है, किस पार्टी का ज़्यादा दबदबा दिखाई दे रहा है, आइए हम जानते हैं। अ, सर आपका नाम?
ਮੇਰਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਚਾਵਲਾ।
अमृत जी, आपकी वोट की क्या क्या समस्याएं हैं?
ਸਾਡੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੇ। ਪਾਰਕ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਪਾਰਕ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਕਿੰਨਾ ਗੰਦ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀਆਂ ਗ- ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਉਹ ਵੀ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਕੀਤਾ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਪੂਰਾ ਹੀ ਗੰਦ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਹ- ਜਿੱਥੇ ਜਾਓ ਗੰਦ ਹੀ ਗੰਦ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਾਰਕ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਤੋੜੀਆਂ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀਆਂ, ਇਹ ਇਹ ਕੋਈ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ।
जैसे कि आपको पता ही होगा, congress और bjp पार्टी तो नगर निगम के इलेक्शंस में पहले से ही है चंडीगढ़ में, लेकिन पहली बार आप पार्टी भी मैदान में आई है, तो आपको क्या लगता है कि आप पार्टी अपने वादे पूर्ण तरीके से निभाएगी? क्योंकि उनका कहना है कि वो वादे नहीं, गारंटी के साथ वो क- कह रहे हैं कि वो लोगों के कार्य पूर्ण कराएंगे।
ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁਣ ਨਵੀਂ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਅਪਰਚੁਨਿਟੀ ਤਿਆਰ ਕਰਨਗੇ ਜਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੈ। ਜੇ ਉਹ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਿਆਂਗੇ। ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ ਹੀ ਪ- ਭੱਠਾ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਅਮ, ਫਿਰ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਇਹ ਤੇ ਸਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹੈ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ।
सर आपका नाम?
ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਢੋਲ।
मंजीत जी, आपको किस पार्टी से ज़्यादा उम्मीदें हैं कि आने वाले टाइम में वो आपके कार्य पूर्ण तरीके से करेगी या फिर जनता की जो समस्याएं होगी उनका निवारण करेगी?
ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਜੀ congress ਤੋਂ ਲੱਗਦੀ ਹੈਗੀ ਆਸ ਬਈ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਪੁਰਾਣੇ ਬੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ congress ਵਾਲਿਆਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਫੁਰਤੀਲੇ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਸ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਉਰੇ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਬਹੁਤ ਹੈਗੀਆਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਕੂੜੇ ਦੇ ਢੇਰ ਐਂ ਲੱਗੇ ਪਏ ਨਾ, ਪੁੱਛੋ ਹੀ ਨਾ ਕੁਛ। ਪਹਿਲ ਕੂੜਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਗੰਦ, ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਚੱਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਦ ਚੱਕਦੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਖਿੰਡ ਕੇ ਫੇਰ ਉੱਥੀ ਉੱਥੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਫੇਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬੜਾ ਢੇਰ ਲਾ ਦਿੰਦੇ, ਚੱਕਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਇੱਕ
तो आपने जो आपके पूर्व काउंसलर हैं उनसे कभी इस बारे में बात की?
ਬਹੁਤ ਕਹਿ ਲਿਆ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਕਹਿ ਲਿਆ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਤਾ ਵੀ ਦੋ ਦਿਨ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਪਰਸੋਂ ਨੂੰ ਆਏ ਵੇ ਕੰਮੇ ਕੰਮ, ਕੰਮ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਕਰਨੇ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਕੀਆ ਕਲਾਮ ਬਣਾਇਆ ਵਾ ਤਾ ਵੀ ਦੋ ਦਿਨ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੈਗਾ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਚੌਥੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ, ਕੰਮ ਕਿਆ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਗੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਵੀਹ ਸੈਕਟਰ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਪਾਰਕਾਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ, ਹੋਰ ਦੇਖ ਲਓ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਇਸ ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੰਨਿਆਂ ਨੇ ਕੁੱਤੇ ਰੱਖੇ ਵੇ ਹੈ, ਉਹ ਕੁੱਤਿਆਂ ਵਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਐ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਇਹ ਕਿਆ ਮੱਝਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੁੱਧ ਦਿੰਦੀਆਂ ਗੀਆਂ, ਕੁੱਤੇ ਹੈਗੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਾ ਉਹ। ਉਹ ਕੁੱਤਿਆਂ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਲੈਟਰਨ ਦੂਏ ਦੇ ਘਰ ਅੱਗੇ ਕਲਾਉਂਗੇ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈਆਂ ਵੀ ਵੱਜਦੀਆਂ ਗੀਆਂ। ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਲਿਆ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਲੱਭੋ। ਹੱਲ ਲੱਭਿਆ ਤਾਂ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜੁਰਮਾਨਾ ਕਰਦੇ ਜੇ ਫੋਟੋ, ਫਿਰ ਲੜਾਈਆਂ ਵੱਜਦੀਆਂ।
ਤਕੜਾ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਰ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਰੀ ਕਰਾਊਂਗਾ, ਹਟਾ ਲੈ। ਹੁਣ ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਰੂਗਾ ਉਹ? ਇਹ ਜਿਹੇ ਮਸਲੇ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਉਹ ਪਾਰਕ ਦੇਖ ਲਓ ਜਾ ਕੇ, ਉਸ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਪਾਰਕ ਦਾ। ਪਾਰਕ ਪਾਰਕ ਹੁੰਦੀ, ਗਰਾਊਂਡ ਗਰਾਊਂਡ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਪਾਰਕ ਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਬਣਿਆ ਪਿਆ, ਗਰਾਊਂਡ ਵੀ ਫੇਰ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਗਰਾਊਂਡ ਹੁੰਦਾ। ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈਗਾ। ਸਾਈਕਲ ਜਦ ਟਰੈਕ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਸੈਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਸਾਈਕਲ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨਿਆਣੇ, ਉਹ ਸਾਈਕਲ ਵਿੱਚ ਵੱਜਦੇ ਇੱਕ ਦੂਏ ਦੇ, ਫੁੱਟਬਾਲ ਖੇਡ ਰਹੇ, ਸਿਰ 'ਚ ਵੱਜਦੇ ਇੱਧਰ। ਆ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਿਓ ਜਰਾ ਕੈਮਰਾ, ਆ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਉਹ ਬਾਲ, ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਹਸਪਤਾਲ ਰਹੇ। ਕਿਹਨੂੰ ਕਹੀਏ? ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਂ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸਾਡਾ ਕਾਉਂਸਲਰ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਵੀ ਗੁਪਤਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਉਰੇ ਹਟਾਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਮੇਰੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਘੱਟ ਜੂਗੇ, ਮੈਂ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੇ ਘਰਾਂ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਖੇਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਦੇਖੋ ਕਿਆ ਲਓ, ਦੇਖੋ ਕਿਆ ਹੈ।
तो आपने उनसे जब अ, उन्होंने कहा है कि वोट वोट उनकी कट जाएगी, तो आपने कहा नहीं कि अगर हम्म।
कट जाएगी भी हाँ लोग पाएंगे नहीं ना भी उनके बच्चों को खेलने नहीं देते हैं, इसलिए वोट घट जाएगी, वो लोग पाएंगे नहीं जिनके बच्चों को हटाएंगे।
जैसे कि आपका कहना है कि आपका विश्वास congress पार्टी की ओर है, तो वहीं bjp पार्टी जो अ, विपक्षी पार्टी है उनका कहना है कि अ, congress के टाइम में भ्रष्टाचार बहुत हुआ, लेकिन bjp के टाइम में अ, देश का विकास हुआ है, तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे?
bjp ਨੇ ਤਾਂ ਜੀ ਜਮਾਂ ਹੀ ਸੁਪੜਾ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਆ ਇਹਦੇ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਰਪਸ਼ਨ, ਕਰਪਰਾ ਕਰਪਸ਼ਨ ਘਟੀ ਨਹੀਂ, ਵਧੀ ਹੈਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਧਾਈ ਹੈ ਸਗੋਂ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਹੋਰ ਹੈਗੇ, ਕਈ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋਰ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਮੇਰਾ ਹੋਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਹੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਪਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਵੇਚ ਦਿਆ, ਸਾਰਾ ਦੇਸ਼ ਵੇਚ ਦਿਆ, ਵਾਢਾ ਰੱਖਿਆ ਵਾ ਹੈਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਲਾ ਦੇਣੀਆਂ। ਅਸੀਂ ਬੁੜੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਈ ਜੀ ਸਸਤੇ 'ਚ ਜਾਊਂਗੇ, ਮਤਲਬ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪੈ ਜਾਊਗਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੀ, ਛੱਡੇ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਰ ਜੇ ਹੁਣ ਆ ਗਏ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ।
यानी आपका कहना है कि bjp पार्टी ने देश को बेच दिया है।
ਵੇਚ ਦਿਆ ਕਿਆ ਜੀ, ਜਮਾਂ ਹੀ ਬੋਲੀ ਤੇ ਲਾਇਆ ਵਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈਗਾ। ਹੈਂ ਬੋਲੀ ਤੇ ਲਾਇਆ ਵਾ ਦੇਸ਼, ਬੋਲੀ ਤੇ ਬੋਲੀ ਦਿਓ ਔਰ ਲੈ ਲਿਓ। ਅਡਾਨੀ ਅੰਬਾਨੀ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ?
लेकिन bjp का कहना है कि हमने अ, आर्टिकल 370 का 70 पर काम किया, राम मंदिर बनवाया, इससे पहले congress पार्टी ने आज तक इस मुद्दे को कभी अ, गंभीरता से लिया ही नहीं है।
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਸੱਤਰ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਉਹ ਅੱਡ ਗੱਲ ਹੈਗੀ। ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਕਰਿਆ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਹੈ ਬੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਉੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ, ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈਗਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਉੱਤਰ ਹੀ ਧਾਰਾ ਤਿੰਨ ਸੌ ਸੱਤਰ, ਤਾਂ ਕਿ ਵਿਚਾਰੇ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਨਹੀਂ, ਹਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕਾਹਨੂੰ, ਜੋ ਕੁਛ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈਗਾ ਬਈ। ਪਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸੁਣੋ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿਆ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਕਰਿਆ ਹੈ।
ਦੇਖੋ,
अच्छा, आपको क्या लगता है जो ये तीन कृषि कानून थे एक साल से चलते आ रहे हैं, लेकिन जैसे ही थोड़ा चुनावी दौर पास में आया उनको वापस ले लिया गया, तो क्या वाकई में bjp पार्टी को लगता है कि उनसे गलती हुई है, उन्होंने इसलिए क्षमा मांगी?
ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਰਦਿਆਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੋਦੀ ਗਿਆ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ, ਉੱਥੇ ਜੋ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਗਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਇਹਦੇ ਨਾਅਰੇ ਲੱਗੇ ਬਹੁਤ। ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਦਿਆ ਉਹਨਾਂ, ਲੈਟਰ ਉੱਥੇ ਉਹ ਇਸ਼ੂ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸਨੇ ਬੰਦੇ ਮਰਵਾਏ ਤੇ ਤਾਂ ਬੰਦ ਕਰਿਆ ਵਾ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਵੜਨਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਗਿਆ ਇਹ। ਫਿਰ ਗੱਡੀ ਖੜਾਣੇ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਉੱਥੇ ਨੇ। ਉੱਥੇ ਤੇ ਚਲੋ ਚਲਿਆ, ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਨੇ ਕਰਾਇਆ ਸਰਵੇ ਯੂਪੀ ਦਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਸਟੇਟ ਹੈ, ਜੇ ਯੂਪੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਜਿੱਤ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਸਮਝੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਸਰਵੇ ਕਰਾਇਆ ਪਹਿਲਾਂ 100 ਵੋਟ ਦੇ ਹਟਦੇ, ਦੂਆ ਸਰਵਾ ਕਰਾਇਆ 200 ਤੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਵੀ ਤਿੰਨ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਰੋ ਨਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵਾਪਸ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਹੀ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਨੂੰਨ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ। ਔਰ ਸਵੇਰੇ ਹੀ ਤੜਕੇ ਉਹਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜਾਂ ਸਰਵੇ ਕਰਾਇਆ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਤੜਕੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ, ਫਿਰ ਹੈ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆ, ਸਿੱਧੇ ਹੀ ਨਾਲੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ, ਨਾਲੇ ਤਿੰਨ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਦੂਜੇ ਬਾਕੀ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਉਤਣੀ ਲਿਖ ਲਿਖ ਕੇ ਮੰਗਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋਇਆ? ਥੁੱਕ ਕੇ ਚੱਟਿਆ।
तो यानी अभी जैसे एमसी के इलेक्शन है चंडीगढ़ में, तो आपको पूर्ण विश्वास congress पार्टी पर है?
ਦੇਖੋ ਜੀ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪੂਰਨ ਤਾਂ congress ਪਾਰਟੀ ਪਰ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪੱਕਾ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਰਿਟਾਇਰੀ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਰੇ ਦੋ ਚਾਰ ਗੱਪਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਉਰੇ ਤੇ ਫਿਰ ਘਰ ਨੂੰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਘਰੋਂ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਝਿੜਕੇ ਵੀ ਉਰੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਿਆਣੇ ਕਿੱਥੇ ਸੰਭਲਦੇ ਹੈਗੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਰੇ ਆ ਜਾਂਦੇ, ਘਰ ਜਾਂਦੇ, ਘਰ ਵਾਲੀਆਂ ਹੁੱਜਾਂ ਮਾਰਦੀਆਂ, ਉਰੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਰੇ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਖੈਰ ਚੰਗੇ ਆਏ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਲੋਟ ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ। ਮਤਲਬ ਕਹਿਣੇ ਦਾ ਵੀ ਐਂ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਐਡਾ ਪਾਰਟੀ ਨਹੀਂ, ਪਰ congress ਪਾਰਟੀ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕਰੀ ਵੀਆਂ ਹੈ। ਉਹ congress ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹਨੇ ਘੋਲ ਕਰਿਆ, ਹੋਰ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ, ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਕਿਆ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਜੰਮਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਦ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨਾਲੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਰੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਦਿੱਲੀਓਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਉਹਦਾ ਅੱਧੇ ਤਾਂ ਮਹਿਕਮੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ। ਪੰਜਾਬ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਵਿਸ਼ਾਲ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਮੰਗਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ, ਇਹ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਹਜ਼ਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਈਆ ਕਿਹਾ ਦੇਊਂਗਾ ਇਹਨੇ, ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਆ ਬੁੱਧੂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਹਜ਼ਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਜਨਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਜਨਾਨੀਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਵੱਜੇ ਕਰੂਗੀ ਘਰ 'ਚ, ਜਨਾਨੀ ਕਹੇ ਕਰੂਗੀ ਵੀ ਕਰ ਲੈ ਮੇਰਾ ਕਿਆ ਕਰਨਾ, ਮੇਰੇ ਪਤਾ ਹਜ਼ਾਰ ਆ ਗਿਆ।
ਪੰਗੇ ਛੇੜਦੇ ਨੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ। ਹਾਲੀ ਜਦ ਆਊਗਾ ਫੇਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ ਆਏਗਾ। ਐਲਾਨ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਆਏਗਾ? ਵੀ ਸਿੱਖ ਔਰ ਸਰਦਾਰ ਪੰਜਾਬ ਕਾ ਚਾਹੀਦਾ।
केजरीवाल का वादे भी हैं कि वो बीस हजार लीटर पानी भी मुफ्त करा देंगे अगर उनकी सरकार आती है तो।
ਵਾਅਦੇ ਤਾਂ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਪਟਨ ਨੇ ਵੀ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇ ਉਹ ਦੇਖ ਲੈ ਕਿੱਧਰ ਕੱਢ ਕੇ ਮਾਰਿਆ ਹੁਣ ਉਹ। ਉਹ ਅੱਜ ਇੱਕ ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਹੈ, WhatsApp ਤੇ ਆਈ ਵੀ ਹੈ, ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ 10-15 ਬੰਦੇ ਖੜੇ ਆ, ਕੈਪਟਨ ਵਿੱਚ ਐਂ ਬੈਠਿਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਉਹ ਲਾਇਆ ਵਾ, ਸਟਾਲ ਲਾਇਆ ਵਾ ਹੁੰਦਾ। ਕਿੱਥੇ ਰਾਜਾ ਮਹਾਰਾਜਾ? ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਕਿ ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਵੀ ਅਸੂਲ ਹੈ। ਪਰ ਲੋਕ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਿਆਣੇ ਐ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਲੋਕ ਜੰਮਣ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਦਰੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੀ ਜਿਹੀ ਲਾ ਜੰਮਣ ਲੱਗ ਗਈ ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾਣੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਰਨਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਹੀ ਕਹੀ ਜਾਵੇਂ ਵੋਟ ਉੱਥੇ ਪਾਈ ਬਾਈ, ਉੱਥੇ ਪਾਈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬੰਦੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਹੈਗੇ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬੁੜਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾ ਚਾਲੀ ਪੰਜਾਹ ਜੀਆਂ ਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੇ ਕਹਿ ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਵੋਟ ਪਾਉਂਦੇ ਤੇ। ਹੁਣ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਜੀਅ ਐ ਉਨੇ ਹੀ ਪਾਸੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਰਹੇ ਐ। ਉਰੇ ਵੀ ਘਰਾਂ 'ਚ ਇਹੀ ਹੈ, ਮੁੰਡਾ ਕਿਤੇ ਪਾ ਰਿਹਾ, ਬਾਪ ਕਿਤੇ ਪਾ ਰਿਹਾ।
सर आपका नाम?
मैं रतन लाल गुप्ता जी।
रतन लाल जी, आपको किससे उम्मीदें हैं कि आने वाले टाइम में वो आ, जो अपने वादे कर रही हैं, अनेक पार्टियां अलग अलग वादे कर रही हैं, उन पर खरा उतरेंगी?
मैं कहना जी वादे तो हर एक कर दिंदा, पर congress ने जो वादे करे, जो तीन सौ सत्तर कहंदे ना तोड़ी है, ये खत्म करी है। तीन सौ सत्तर करके क्या करे इन्होंने? बंदे ही मरदे पे अपने, फौजी मरदे पे है, है? क्या बोलते एक दस गज जग नहीं ले सकता, जगह ले सकता और वहाँ पर कश्मीर में क्या तीन सौ सत्तर में मैंने इनको बाहर नहीं, यही है इनको तीन सौ सत्तर तोड़ दी जी, फलाना कर दिया हमने, कुछ नहीं। इनके वादे बिल्कुल बोगस है bjp के। आज तक कोई इन्हें कामयाबी किसी ने दी हो तो मेरी बात सुन लो। हमने साठ पैंसठ साल हो गए बीस सेक्टर में। नहीं बेटा जी, पता क्या गल है, लोग चाहते हैं अपने भलाई वास्ते महंगाई दे कोई करे है, महंगाई तो आसमान नूं छू रही है, है साढ़े टाइम में सट्ठ रुपये पंजाह रुपये सत्तर रुपये नूं तेल सरसों मिलता सी, आज दो सौ दस बीस रुपये है किलो है, तो फिर भी असी
यानी आपको लगता है कि महंगाई इतनी दर बर दर बढ़ चुकी है कि लोगों का जीना मुहाल हो रहा है, एक तरीके से अपना घर बार चलाना मुश्किल हो रहा है।
बिल्कुल मुश्किल हो रहा है घर बार चलाना। मेरी गल सुन लो, अपनी उम्र जो लोग तो पेंशन कहते हैं ना, पेंशन फलाना एक हज़ार रुपये पेंशन दे दी, हमने पेंशन की जरूरत नहीं, हमने महंगाई कम कर दो वही बेहतर है। सच्ची बात है, हर एक पब्लिक गरीब ये नहीं है भी मैं हूँ, सारे नु फायदा होता उसके नाल, चाहे कोई पार्टी का मेंबर bjp को हो, आम पार्टी को होवे, congress को होवे, ये भी नहीं कहना, बाकी फायदा होना चाहिए पब्लिक का, गरीब तो लेके अमीर तक।
है ये नहीं मैं अपने वास्ते सोच रहा हूँ। बाकी गल ये है पार्क जड़ा है ना ढेर लगे हैं कूड़े दे कोई कुत्ते वहाँ पे सैर करा रहे हैं कुत्ते को देखो आप ही देख लो इतने इस तरह ना बहुत बुरा हाल है ग्राउंडों में है। ते आ देखो परसों चौथे ना पानी दे रहे थे पाइप ये तीन दफ़ा मैं इस साल में तीन दफ़ा गिर लिया। पाइप सड़क पे पड़ा है। मैं साढ़े तीन चार बजे जाना सैर करने वास्ते है। सड़क जेह्ड़ी सड़क बनाई हुई है सैर करने नू है है नहीं नहीं टकदा कि मैं दिखावां है। अच्छा बात ऐसे है देखो मेरी बात सुन लो मेरी भी बयासी तिरासी साल की उम्र है हैं बस पचासी छियासी की सच्ची। बाकी गल यह है भी हमारे बजुर्गों नूं सैर करने वास्ते जगह साफ सुथरी चाहिए ही नहीं चाहिए ना। जहाँ पे रोड़े पत्थर पड़े हों या पाइप पानी देने वाली पाइप है हैं वो सड़कें इस तरह चले जाते हैं हैं। ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ सोचते हैं साफ है जगह।
तो आपको आने वाली जो पार्टी होएगी, जो सत्ता में आएगी, तो आपको उससे क्या क्या उम्मीद है कि क्या क्या कार्य वो कराएगी?
जो congress आएगी ना वो देश का पासा बदल देगी, मैं तो ये कहना बस। हाँ
सर आपका नाम?
ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਜੀ ਜਰਨੈਲ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ।
सर आपको किन पार्टी से उम्मीद है? जैसे कि पहली बार आप पार्टी भी मैदान में आई है और bjp congress तो पहले से ही है, आपको क्या लगता है कि किस पार्टी पर आपको विश्वास है? और अगर सेक्टर 20 की बात करें तो किस पार्टी का दबदबा यहाँ पर लग रहा है?
ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ, ਨਾ congress 'ਚ, ਨਾ bjp 'ਚ, ਨਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚ। ਸਟੇਟ ਆਫਿਸ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੈਸਟ ਕੰਮ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ। ਇਹ ਤਾਂ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਬਣਦੇ ਆ, ਕਦੇ ਟੂਰ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਈਆ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਖਰਚ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ। 50 ਲੱਖ ਦਾ ਟੂਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਣ ਗਿਆ, 60 ਲੱਖ ਦਾ, ਕਰੋੜਾਂ 'ਚ ਜਾਂਦਾ। बाहर क्या क्या लेना जाके, कहाँ वहाँ बाहर से क्या सीखना है। सफाई कहाँ वहाँ जाते हैं जी, कोम्बे टूर जाते हैं, वहाँ देखना है वहाँ क्या सफाई का प्रबंध है। यहाँ नहीं सफाई कर सकते, कैसे इनको आते हैं ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਈਆ ਖਰਚ, ਫਜ਼ੂਲ ਖਰਚੀ ਕਰਦੇ ਆ ਪਬਲਿਕ ਮਨੀ ਦੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ कहता हूँ ਕਿ ਜੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ।
हमने
ਸਟੇਟ ਆਫਿਸ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਟੁੱਟਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ।
जैसे कि हम और भी सेक्टर में गए हैं तो वहाँ पे लोगों का कहना है कि जो उनके काउंसलर हैं, जब वो चुनावी दौर आता है तो उनके घर आते हैं, उनसे उन्हें अनेक आश्वासन भी देते हैं, वायदे भी करते हैं, लेकिन जैसे वो सत्ता में आ जाते हैं, जीत जाते हैं, उसके बाद वो उनके लोगों के फ़ोन तक भी रिसीव करना ज़रूरी नहीं समझते।
महाराजा बन जाते हैं फिर।
तो आपके वार्ड में तो, आपके सेक्टर में तो ऐसी कोई प्रॉब्लम समस्या नहीं है ना?
समस्याएं तो बहुत है जो बता दी है सब, ये हम समस्याएं में सहमत हूँ।
सारी सरदार साहब ने बतला दो दी।
जो भी है सफाई की समस्या है, ये सभी सभी समस्याएं हैं।
सर आपका नाम?
सरदार चंदन सिंह।
सर आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
हाँ जी, हाँ, बात यह है कि हमारी तो ज़िंदगी यहाँ निकलेगी, बावन छब्बीस जनवरी के इधर आई हुई है तो सब ये कुछ नहीं से जो कुछ देखा है। अब कोई थोड़ा फर्क पड़ा, लेकिन जो सफाई सफाई जो है ना ये ये हमारे पसंद नहीं है। इधर अच्छी तरह कोई काम नहीं हो सकता जो हर एक के मन को अच्छा लगे। बाकी तो सब कुछ दुनियावी काम हो रहे हैं। ठीक है बस।
जैसे कि आपने सुना ही होगा, यहाँ पर लोगों को bjp पार्टी पर बिल्कुल भी विश्वास ही नहीं है। और अगर बात की जाए congress पार्टी या आप पार्टी की, तो लोगों का कहना है कि अ, congress के दौर में महंगाई रेट कम था, तो वहीं अ, जो आप पार्टी उम्मीदवार है उनको भी एक मौका दे दिया जाना चाहिए। और अगर वहीं bjp पार्टी की बात की जाए तो उनका कहना है कि bjp पार्टी के दौर में महंगाई उच्च स्तर बढ़ चुकी है, तो वहीं देश की बोली भी एक तरीके से लगाई जा रही है, ऐसा लोगों का कहना है। ऐसी कुछ अहम खबरों को जानने के लिए बने रहिए Arth Parkash TV पर। मैं अवनी चौधरी।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।